आनंद का फंडा के आज के एपिसोड में सबसे पहले हम काफी इंटरेस्टिंग डिस्कशन करने वाले हैं। अकुम्स ड्रग्स का आईपीओ आज से ओपन हो चुका है। ऐसे आप फाइनेंशियल्स देखोगे तो आपको एकदम खराब फाइनेंशियल्स दिखेंगे, आपको दिखेगा कि कंपनी लॉसेस बना रही है और बैक टू बैक सारे सालों में, दो साल तीन साल में इतना कुछ अच्छा काम करा नहीं है और किसी भी तरीके से अपनी वैल्यूएशन को जस्टिफाई कर नहीं रही। पर मैंने आपको एक छोटी सी बात बोली थी जो मेन रिव्यू वीडियो था कि भाई अगर आप जब इसका लॉस देख रहे हो ना, एक चीज ध्यान रखना, गैप जी ए ए पी के अकाउंटिंग में डिफरेंस होने के कारण इन्हें एक बड़ा प्रोविजन डालना पड़ रहा है जिसकी वजह से लॉस आ रहा है। और अगर आप उस प्रोविजन को हटा दोगे तो कंपनी एक्चुअली प्रॉफिट बना रही है और कंपनी का पी रेशियो जिस वैल्यूएशन पे आईपीओ आ रहा है वो निकलता है ट्वेंटी नाइन थर्टी के आसपास। आप में से काफी लोगों ने कहा कि अनंत ये क्या अकाउंटिंग का डिफरेंस है। देखो ये जो कंपनी है ना, कंपनी ने बेसिकली अपनी शेयर होल्डर यानी कि जो कैप टेबल होती है उसमें एक इन्वेस्टर रखा था, पर उस इन्वेस्टर के साथ एक रूल था कि भैया तुम्हारे को एग्जिट मिलेगी तो वो हम देंगे, अगर बाय चांस मार्केट में नहीं भी मिलती तो तुम्हारी एग्जिट की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी हुई। जैसे ये कंपनी आईपीओ ला रहे हैं, गैप के प्रिंसिपल ये बोलता है कि बिकॉज अभी तक कंपनी के पास कोई फंडिंग का डायरेक्ट सोर्स नहीं था, आईपीओ आने के बाद ऑब्वियसली फंडिंग का सोर्स आ चुका है और कंपनी का आईपीओ आ चुका है, सेकेंडरी मार्केट में शेयर्स जा चुके हैं, बात खत्म हो गई। पर जब तक ये क्लॉज नहीं जाता, एक पुट लाइबिलिटी कंपनी को दिखानी पड़ेगी जिसका एक एक्सपेंडिचर होगा। इसी चीज के एक्सपेंडिचर को शो करना पड़ रहा है। देखिए ये ऐसी चीज है जो मैं आपको ऐसा नहीं कि अपने मन से बता रहा हूं, अगर आप प्रॉपरली ऑफिशियल सेबी की वेबसाइट पे जाके डॉक्यूमेंट चेकआउट करोगे वहां पे आपको ये डॉक्यूमेंट में क्लियरली समझ आ जाएगा। कंपनी ने दो फाइनेंशियल्स दिखाए, अभी मैंने आपको स्क्रीन पे दिखाया भी सही पब्लिक डॉक्यूमेंट जो ओपनली सबके साथ अवेलेबल है, वहां पे दो फाइनेंशियल्स दिखाए कंपनी ने, एक होता है नॉर्मल, दूसरा है एडजस्टेड। एडजस्टेड ये जो कंप्लीट प्रोविजन की एंट्री है उसे एडजस्ट करके बताया और जैसे ही वो एडजस्ट कर देता है आईपीओ हमें ओके ओके वैल्यूएशन पे दिखने लगता है। नेक्स्ट अगर हम फाइनली एंकर बुक जो ऑलरेडी आउट हो चुकी है उसे चेकआउट करेंगे तो आप चेकआउट करिएगा, एंकर बुक में काफी सारे अच्छे नाम है। देखिए कुछ तो ऑब्वियस नाम है जैसे कि हेल्थ केयर फंड हो गया, चाहे वो एसबीआई का हो, आदित्य बिरला के पेंशन हो गए, ये थोड़े ऑब्वियस नाम है। ऑब्वियस नाम क्यों है? जब भी कोई फार्मा सेगमेंट की कंपनी आती है उसे कंपेरेटिवली हम मार्केट में डिफेंसिव्स बोलते हैं। डिफेंसिव कंपनी में हेल्थ केयर अगर फंड है जिसको हेल्थ केयर में इन्वेस्ट करना है वो ऑब्वियसली इसमें इन्वेस्ट कर देगा बिना सोचे समझे। नेक्स्ट काफी सारे ऐसे पेंशन फंड्स होते हैं जो डिफेंसिव फंड्स होते हैं, वो यूजुअली फार्मा की कंपनी को पसंद करते हैं, उन्होंने इन्वेस्ट किया, बहुत अच्छी बात है। पर एट द सेम टाइम आपको ब्लैक रॉक ग्लोबल का नाम दिखेगा, अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटीज का नाम दिखेगा जो काफी अच्छा हो जाता है, कुछ स्मॉल कैप वर्ल्ड फंड का नाम दिख जाएगा जो काफी अच्छा नाम हो जाता है। अभी तक आप देखोगे तो डीएसपी ने भी इन्वेस्टमेंट किया है, फ्रैंकलिन का नाम है पर फ्रैंकलिन के नाम को मैं पर्सनली बहुत अच्छा नहीं मानता, ये सब्जेक्टिव मैटर है कि किसको आप कैसा मानते हो। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का नाम है, टाटा का नाम है, एचडीएफसी लाइफ का, बंधन स्मॉल कैप का नाम है। तो एक अच्छी कैप टेबल इसकी ऑलरेडी बन चुकी है एंकर बुक, तो एंकर बुक में थम्स अप हमें मिल गया है। फाइनली अगर आज के दिन एज पर सोर्सेज की हम बात करें तो ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है सत्ताईस से अट्ठाईस परसेंट के आसपास का। मैं पर्सनली इस आईपीओ को लेके अब specially looking at the anchor book काफी इंटरेस्टेड और एक्साइटेड हूं और मैं पर्सनली इसे कंसिडर करने वाला हूं, डिटेल में स्टडी करने वाला हूं।
आपका क्या व्यू बन रहा है मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। और आईपीओ में अलॉटमेंट, वैसे इसका साइज बहुत ज्यादा है, फिर भी चाहते हो कि आपके आईपीओ में अलॉटमेंट के चांसेस बढ़े तो हर एक फैमिली मेंबर के नाम से डीमैट अकाउंट होना जरूरी है। Free demat account opening links आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चलिए चलते हैं आज के फंडा के नेक्स्ट पार्ट पर, जिसका नाम है expectations from tomorrow's market. General market trend अभी भी अप ट्रेंड में है। पुट कॉल रेशियो 1.23 के आसपास कंफर्टेबल है। एफआईएस ने कल के दिन फिर से माल बेचा रफली 2500 करोड़ का, पर उससे डबल माल डीआईएस ने परचेज किया। प्रोबेबली यही कारण था कि मार्केट ने कल के दिन एक नए फ्रेश हाई लगाए, मतलब मार्केट में फ्लोज बनते जा रहे हैं। यूएस मार्केट को चेकआउट करोगे तो क्या परफेक्टली हमारा फिगर बैठ रहा है। फाइव डे रिवर्सल का one two three four fifth day reversal का ढाई दिन का फंडा on the positive side perfectly apply हुआ। आई होप आपको ये ढाई दिन का फंडा, फाइव डे का रिवर्सल, ये बेसिक कंसेप्ट काफी काम आ रहे होंगे, काफी इंपॉर्टेंट है। अब अगर हम इंडियन मार्केट्स को चेकआउट करें तो आज के दिन जाते आते मार्केट ने थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग दिखाई, विच वाज यूजुअल। पंद्रह मिनट के चार्ट में देखोगे तो आपको पता चलेगा और क्लीन तरीके से कि इतना कुछ मेजर काम भी नहीं हुआ है। पर जैसा कि हमने कल भी बात करी थी, अगर मार्केट को सेल करना है, शॉर्ट करना है तो 24,950 वाज द लेवल जो हमने कल भी बात करी थी। इस लेवल के आसपास से रिवर्सल मार्केट को बैक टू बैक मिल रहा है, तो ये आपके लिए शॉर्ट प्ले करने का एरिया हो जाता है। अगर कल का फंडा नहीं देखा तो देख लेना, समझ आ जाएगा आपको। और इंपॉर्टेंट सपोर्ट मार्केट के लिए बना हुआ है 24,750 की रेंज। जब तक मार्केट इसके ऊपर है मार्केट पॉजिटिव है। कल के दिन बहुत सिंपल सी ट्रेड है। अगर मार्केट 24,750 के आसपास गैप डाउन ओपन होता है, एक बार बाउंस बैक के लिए प्ले करना जरूरी है। फ्लैट ओपन होता है, हल्का फुल्का जिगजैग करता है, इस लेवल के आसपास आता है, वापस से बाउंस बैक प्ले करना इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर मुझे शॉर्ट करना हुआ तो 24,960 से 25,000 की रेंज होगी, जहां पे हम शॉर्ट सिर्फ 50 पॉइंट के स्टॉप से ट्राई कर सकते हैं। Bank Nifty की बात करें तो ऑब्वियसली मैंने कल भी कहा था कि Bank Nifty हमें ज्यादा पॉजिटिव या ज्यादा ध्यान लगाना होगा। अभी भी सेम बात है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट बना रहेगा 51,100 का, इस लेवल के आसपास मिलता है तो एक बार बाउंस बैक के लिए प्ले करना इंपॉर्टेंट है। शॉर्ट करने की रेंज वैसे तो 52,200 की होती है, जो मैंने पहले भी डिस्कस करी थी, इस रेंज के आसपास मिले तो एक बार रिवर्सल के लिए भी प्ले किया जा सकता है। अभी मार्केट बोथ साइड का काम करने वाला बना हुआ है। अगर कोई ऐसा प्लेयर है जो कॉल भी और पुट भी बेच के काम करना चाहता है तो उसके लिए अच्छा होता है। कल 400 पॉइंट सौ पॉइंट का मूव, बड़ा मूव यानी कि Bank Nifty में आने के लिए इंपॉर्टेंट होगा। And I am personally expecting कि 10 ईएमए की स्ट्रैटेजी कल के दिन इंपॉर्टेंट हो सकती है दोनों ही साइड में, तो 10 ईएमए की स्ट्रैटेजी को कल के दिन स्पेशल ध्यान रख लेना। विक्स काफी कंफर्टेबल है, 13 के नीचे नीचे कोई टेंशन की बात नहीं है। ट्रेडिंग के लिए इवन इंट्राडे पोजीशंस के लिए ये एक परफेक्ट सिनेरियो होता है जहां पे आपको अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मिल सकता है। अभी के हिसाब से कल हो गया, परसों हो गया, ये वाला वीक इंट्राडे के लिए थम्स अप आपके लिए हो जाता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। एक इंपॉर्टेंट वीडियो आपकी स्क्रीन पर आ रहा है तो चेकआउट करे बिना मत जाइएगा। I will see you very soon.